हिमाचल के मंडी शहर के अतिहासिक सेरी मंच पर मंगलवार रात मिस्टर और मिस नॉर्दन सेमे फिनाले आयोजित किया गया इसमें उत्री भारत के 500 से अधिक प्रतिभाग्यों में से ऑडिशन में चैनित हुए 132 प्रतिभाग्यों ने भाग लिया इन में से चैनित 60 प्रतिभागी इसी महा हिमाचल में होने वाले फिनाले में अपना जल्बा बिखेरेंगे सेरी मंच पर हुए इस सेमे फिनाले का आयोजन फिट अफ फायर अकादमी द्वारा करवाया गया सेमे फिनाले में फीमेल जजमेंट पैनल में मिस यूनिवर्स इंडिया के टॉप 20 में जगह बना चुकी हिमाचल की वेटी अनुश्का दत्ता रही जबकि मेल जजमेंट पैनल में जाने माने मौडल बैन एम विशेश रूप से मौजूद रहे हुआ हुमें आओ करें एम एमप बना को फ्राश्मारा कि सब्स्टरण हो यह बना इसके अलावा हिमाचल प्रदेश के कई नामियक अलाकार प्रसिद पहाड़ी गायक एसी भारतवाज अजे चुहान, कुमार साहिल, हिमाचली जोड़ी और जानेवाने सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर ने भी अपनी प्रस्तुती दर्ज करवाई मिस्टर एंड मिस नॉर्दन सेमी फिनाले में आयोजिकों द्वारा प्रदेश फर की विभिन विभूतियों को सम्मानित भी किया गया आयोजिक अमित भाटिया ने बताया कि फिनाले में मिस यूनिवर्स इंडिया रह चुकी श्वेता शारदा विशेश रूप से मौजूद रहेंगी तो यहां से हम लोग 2020 बच्चे आगे लेके जाएंगे फिनाले में और फिनाले हम नमबर महिने में करेंगे और उसके ग्राइन फिनाले में जैसे हमने बता था कि मिस यूनिवर्स इंडिया सोता साथा जी आ रहे हैं और सेमी फिनाले के जज्जमेंड पैनल में थे हमारे अनुश्का दता जी जो मिस यूनिवर्स हिमाचल रहे हैं और इसके साथ में वो Miss Universe इंडिया में फाइनलिस्ट रहे हैं तो जो भी हमारे बच्चे फाइनल में जाएंगे उनको हमने पहले कि टॉप 10 बच्चे जो भी जाएंगे उनको अच्छी एजनसी में काम दिलाने का प्रयाश करेंगे सेमी फिनाले में भाग लेन आए परती भागियों ने भी अपने विचार साचा किये लोग साथ भी नहीं देते इन सब चीजों के लिए स्टिल यहां पे लड़कों का टैलेंट बच्चे छोटे-चोटे-बच्चों में आपने रेखा होगा इन सब चीजों के लिए टैलेंट बच्चों को ढूंड रहे हैं और उन्हें प्रमोट करना चाहते हैं सब्सक्राइब करना चाहते हैं और अलग जगह पर जाकर ऑडिशन जोए हैं और उन्लाइन कंटेसें और हमारी जो ग्रूमिंग होती थी वह बहुत दूर दूर के थे और आज यहां आके हम हर एक लड़किया देवर सचा अमेजिन देवर सचा काइंड गर्ड और हमने बहुत कुछ सीखा एक दूसर से और यह एक्सपीरेंस बहुत ही अच्छा था बहुत बड़े लेवल का था वी डेल एक्सपेक्ट की हमें इतना कुछ मिलेगा सिर्फ सैमी फिनाले में हम सोशे स हिमाचुल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN 24 News चॉइस ऑफ हिमाचुल के साथ